हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel math with Manoj, जहां पर मैथ प्रिपरेशन के साथ साथ एसएससी रिलेटेड अपडेट मैं आप लोगों को देता रहता हूं। तो यदि आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज हम बात करेंगे CGL 2020 final cut off के बारे में, यानी कि मिनिमम कितने मार्क्स पर आप लोगों को कोई जॉब मिलेगी SSC CGL के अंदर। तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं भाई जिस पे कट ऑफ डिपेंड करती है। मैंने सभी को ध्यान से देखा है, एनालाइज किया है, उसके बाद ये कट ऑफ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। फैक्टर क्या है भाई, जैसे अटेंडेंस इस बार थोड़ी कम थी पीछे के मुकाबले, और जो एग्ज़ाम पैटर्न था प्री का मेंस का वो कैसा था, और tier 3 की अभी आप लोगों की कॉपी चेक नहीं हुई है तो उसका रफली स्कोर हम मानकर 55 प्लस आप लोगों का स्कोर मानकर आप चल सकते हैं। या पीछे के एग्ज़ाम में आपका जितना स्कोर आया है उसके लगभग 5 नंबर कम ही मानकर चलें तो आप लोग अपना आइडिया लगा सकते हैं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। हो सकता है कुछ बच्चों को ये कट ऑफ पसंद ना आए, वो कहेंगे कि आपने ज़्यादा बता दी, लेकिन मेरे हिसाब से कट ऑफ इसी के आसपास रहनी चाहिए भाई। तो कट ऑफ देखते हैं क्या है, जो मिनिमम safe score लगा सकते हैं आप लोग, या फिर मिनिमम नंबर जिस पर आपको पोस्ट मिलेगी। मैं आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कट ऑफ नहीं बता रहा भाई, जिसमें आपका लिस्ट 4 में नाम आ गया और आप लोग कहेंगे मेरा नाम आ गया। लिस्ट 4 वालों का लगभग 5% भी चांस नहीं होता है कि उनको जॉब मिले। लिस्ट 3 में कम से कम आपका नाम होना चाहिए और लिस्ट 3 से भी ज़्यादा आप लोगों के नंबर बढ़ने चाहिए, तब जाकर आपको जॉब मिलती है। तो फिर भी मैं एक रफली आइडिया आप लोगों को दे देता हूं कि इस बार की कट ऑफ कितनी रहेगी भाई। सभी कैटेगरी के लिए you R, E W S, ठीक है, और उसके बाद ओ बी सी, एस सी और एस टी, ठीक है, इन सभी कैटेगरी की कट ऑफ मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये है भाई कट ऑफ जो है, ये आप लोगों के tier 1 प्लस में tier 2 प्लस में tier 3 मिलाकर ये कट ऑफ है, यानी कि ये जो भी नंबर है वो 700 में से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि कितने नंबर आपके आएंगे, तब जाकर आपको टीए की जॉब मिल सकती है, यानी मिनिमम कोई जॉब मिलेगी। सबसे नीचे की पोस्ट जो है वैसे टीए से नीचे पोस्ट होती हैं, लेकिन लगभग टीए की जो कट ऑफ रहेगी वो देखें भाई जिस पे आपको जॉब मिलेगी। इसके लिए अनरिजर्व कैटेगरी के लिए ये कट ऑफ होगी 540 प्लस माइनस 5 हर एक कैटेगरी में हो सकता है भाई, या तो जो फाइनल कट ऑफ है इससे 5 नंबर ऊपर चले जाए या 5 नंबर नीचे चली जाए, ठीक है। और उसके बाद अगर ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ये ज़्यादा गैप नहीं रहेगा भाई इनके बीच में, तो ये 527 ठीक है। ओबीसी की बात करें तो यदि आपके 700 में से 520 बन रहे हैं अभी, तो आप लोग मान के चल सकते हैं कि 90 परसेंट आपकी जॉब लग जाएगी इस बार सीजीएल में, ठीक है। अगर एससी की बात करें तो वो आप लोगों का 470 लगा के चल सकता है कि इससे ज़्यादा अगर आप लोगों के मार्क्स बन रहे हैं तो आपको जॉब मिल सकती है इस बार सीजीएल में। और एसटी की बात करें तो ये इनसे लगभग 10 से 15 नंबर कम रहती है अभी, तो आप लोगों के अगर 455 नंबर बन रहे हैं और इन सभी के अंदर प्लस माइनस फाइव आप लगा के चलें भाई, पाँच नंबर ऊपर भी जा सकती है कट ऑफ और पाँच नंबर नीचे भी, यानी फ्लक्चुएशन जो है वो प्लस माइनस फाइव का रहेगा। बाकी ओवरऑल आप लोगों की जॉब मिलने के लिए जो कट ऑफ है वो यही रहेंगे भी। यदि किसी को लगता है इस कट ऑफ से कम या ज़्यादा रहेगी तो आप लोग कमेंट में मेरे से बात कर सकते हैं, बता सकते हैं कि आप लोगों के कितने मार्क्स हैं और आपके हिसाब से कट ऑफ कितनी रहने वाली है। और जो बच्चे एसएससी के लिए आगे तैयारी कर रहे हैं भाई, तो वो मैथ की प्रिपरेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।